Hello everyone, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, हमारी आज की वीडियो में हमारे पास एक नंबर है 729। इस नंबर का हमें क्या करना है, Cube Root निकालना है, और वो भी किससे, Prime Factorisation Method से। तो चलिए आइए हम इसे सॉल्व करते हैं। इसके पहले मैंने बहुत सी वीडियोस बनाई हैं जिसमें Cube Root कवर किया है और स्क्वायर रूट कवर किया है, वो सारे वीडियोस भी देखना नहीं भूलिएगा। तो यहाँ पर हमने जो है ये जो नंबर है उसको हमने यहाँ पर लिख लिया है, ठीक है। यहाँ पर हमने एक वर्टिकल लाइन बनाई है और कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस बना ली हैं और इसमें हम इन नंबर को लिख लेंगे, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि जो सबसे छोटे से छोटे प्राइम नंबर हैं, जैसे टू, सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा है, टू, फिर उसके बाद कौन सा है, थ्री, फिर क्या है, फाइव, फिर क्या है, सेवन एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये जो सब नंबर्स हैं वो क्या है, प्राइम नंबर। प्राइम नंबर जो होते हैं वो क्या होते हैं, जो अपनी ही टेबल से डिवाइड होते हैं, ठीक है। तो अपनी टेबल से डिवाइड होते हैं, सिर्फ अपने ही नंबर से ये डिवाइड हो सकते हैं, तो इसे प्राइम नंबर कहते हैं। तो यहाँ पर ये हो गए प्राइम नंबर्स। यहाँ पर आप ये देखो कि ये नंबर जो है वो क्या है, 729। ये जो लास्ट नंबर है वो कैसा नंबर है, इवन है कि ऑड है। अगर ये इवन है तो it means कि ये टू से डिवाइड हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये यहाँ पे नाइन है नंबर, तो it means कि ये ऑड नंबर है, तो ये टू से डिवाइड नहीं होगा। तो इसको हम क्या करते हैं, तीन से डिवाइड करते हैं, थ्री नंबर से <clears throat> divide करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे थ्री, ठीक है। अब थ्री को, थ्री से अब हम 729 को यहाँ पे साइड में रफ करके क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो थ्री से डिवाइड करेंगे 729 को, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है, वन आ गया नीचे और ये फिर आया टू, ट्वेल्व हो गया, तो ये फोर टाइम्स हो गया। तो यहाँ पर ये ट्वेल्व, ये ज़ीरो हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब ये नाइन जो है वो क्या होगा, नीचे आ जाएगा ये वाला नाइन, तो अब थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये कितना आ गया, टू फोर्टी थ्री। जब हमने थ्री से सेवन ट्वेंटी नाइन को डिवाइड किया तो कितना आया, टू फोर्टी थ्री। अब देखो ये लास्ट में फिर क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, यानी कि इवन नंबर नहीं है, तो it means कि ये टू से डिवाइड नहीं होगा। तो इसको हम फिर से क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे, ठीक है। <clears throat> टू फोर्टी थ्री को अगर हम फिर से थ्री से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आया थ्री, तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, तो एट टाइम्स जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हो गया ट्वेंटी फोर और ये हो गया, ठीक। अब क्या होगा, ये थ्री नीचे आएगा तो थ्री वन ज़ा थ्री, अब ये क्या हो गया ज़ीरो, है ना, नीचे रिमाइंडर क्या हो गया ज़ीरो हो गया। तो ये कितना हो रहा है डिवाइड करने के बाद एट्टी वन, तो यहाँ पर ये आ गया एट्टी वन, ठीक। अब देखो, अब ये फिर से क्या हो रहा है, ऑड नंबर है, ठीक, यानी कि ये टू से फिर से डिवाइड नहीं होगा, ऑड नंबर है, फिर से ये थ्री से डिवाइड होगा। फिर हमने यहाँ पे क्या किया, थ्री लिख लिया। इस बार जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो क्या है, ये टू टाइम्स जाएगा, आएगा यहाँ पर सिक्स, ठीक है। तो अब सिक्स में से टू माइनस गए तो कितना हुआ, सिक्स में एट में से सिक्स माइनस हुआ तो आया टू, तो टू यानी कि ट्वेंटी वन हो गया, तो ये सेवन टाइम्स जाएगा, है ना। तो इसको यहाँ पर करके हम देख सकते हैं। देखो एट्टी वन में हम थ्री से हमने क्या किया, डिवाइड किया, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, ये टू आ गया, उसके बाद ये वन नीचे आ गया, ठीक है। अब थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, रिमाइंडर ज़ीरो हो गया, तो यहाँ पर यही ट्वेंटी सेवन आया है। अब देखो, अब ये देखो फिर से ऑड नंबर है, तो फिर इसको हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये नाइन टाइम्स जाएगा, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। फिर इसको क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है। फिर थ्री से यहाँ पर फिर थ्री लिखेंगे और फिर ये वन टाइम जाएगा। अब यहाँ पर ये जा कर के हमारा ये कंप्लीट हुआ डिवीजन, और यहाँ पर ये क्या हो गया, वन हो आया है लास्ट में। अब हम इसको देखो, इसका लिखने का स्टाइल भी थोड़ा स्पेसिफिक है, है ना, ध्यान रखना इसको लिखने में। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमें किस चीज़ का Cube Root निकालना है, सेवन ट्वेंटी नाइन का, इज इक्वल टू, यहाँ पर हम इसी तरीके से ये लंबा सा ऐसे बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर three into three into three, ये सारे जो जितने भी थ्री हैं इन सबको हम क्या करेंगे, लिखेंगे। तो यहाँ पर देखो पहला थ्री लिखा, फिर मल्टीप्लाई का साइन लगाया, फिर दूसरा थ्री लिखा, फिर मल्टीप्लाई का साइन लगाया, फिर तीसरा थ्री लिखा, फिर मल्टीप्लाई का साइन, फिर चौथा, है ना, फिर फाइव, फिर से, फिर ये वाला थ्री, ठीक है। तो ये सिक्स टाइम्स आया, one two three four five six, और ये भी one two three four five six. अब हम क्या करेंगे, इसका पेयर जो है इसमें हम दो पेयर्स बना लेंगे, तीन तीन के दो पेयर्स बना लेंगे। जैसे देखो ये वन टू थ्री एक पेयर बन गया हमारा, और ये वन टू थ्री का एक पेयर बन गया, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम 729 है, इसको एज इट इज़ लिखेंगे और ये वाले साइन को हटाने, हटा देंगे और यहाँ पर से इस पूरे, ये जो पूरा एक जो ये ग्रुप बना हुआ है उसमें से हम एक थ्री को केवल लेंगे बाहर, ठीक है। और ये मल्टीप्लाई का साइन लगाया और इस पूरे ग्रुप से एक थ्री को लेंगे बाहर और ये ऐसे होगा, ठीक। अब इस थ्री को इस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और यही जो है वो क्या होगा हमारा seven twenty nine is equal to nine, ठीक है। Cube root of seven twenty nine is equal to nine और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स होप करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और समझ में आई होगी, और नहीं अगर समझ में आई है तो प्लीज़ इसे फिर से दोबारा फिर से एक बार देखिएगा तो आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो वीडियो को पसंद करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.